इधर केंदर सरकार ने जनगर्णा के अधिसूचना जारी नहीं की लेकिन एक जनवरी दोहजार पचीज से प्रशासनिक सीमाय सील हो जाएंगी और उससे पहले भारत के रजिस्ट्रा जनरल एंड सेंसेस कमिशना मृत्यूंजे कुमार नरायन का कारिकाल अगस्ट दोहजार 2026 तक के लिए बढ़ा दिया गया और इससे संकेत क्या मिले संकेत ये कि अगले साल जनगर्णा होगी इसके बाद अगले साल 2026 में लोकसभा सीटों का परिसिमन यानि की डी लिमिटेशन होगा और फिर इसी आधार पर 2029 में साथ होने वाले चुनाव में एक तिहाई सीटे महिलाओं के लिए अरक्षित की जाईए इसी बीच तमिलनारू के मुख्यमंत्री M.K. स्टालिन ने एक बड़ा सवाल उठा दिया स्टालिन ने एक समाजिक कारिक्रम में जहाँ पर 16 नव विवाहित जोडों को आश्रवात दिया जाना था वहाँ पर उन्होंने कहा कि जब हम ऐसी इस्तिती का सामना कर रहे हैं जहाँ पर संसत में सीटों की संख्या कम होने वाली है तो हमें छोटा परिवार क्यों रखना चाहिए इसके आगे उन्होंने नव विवाहित जोडों से जादा बच्चे पैदा करने और उन्हें सुन्दर तमिल नाम देने का अग्रह किया है सालिन ने कहा कि शायद अब ये समय आ गया है कि जो नए कपल्स हैं वो 16-16 बच्चे पैदा करें सालिन की ये टिप पड़ी चंदरबाबू नाइडू द्वारा इसी तरीके का बयाम दिये जाने के एक दिन बाद आई नाइडू ने कहा था कि दो से जादा बच्चे हैं तभी चुनाब लड़ पाई जब दुनिया भर में भारतिय जनसंख्या टॉप पर है ऐसे में दो राज्यों की मुख्या जनसंख्या घटाने की जगा जनसंख्या बढ़ाने पर क्यों जोर दे रहे हैं हम दो हमारे दो का नारा लगाने वाला भारत और उसके एक राज्य के मुख्य मंत्री हम दो हमारे दो की बात क्यों नहीं कर रहे हैं इन सवालों का जवाब आईए आपको समझा देते हैं क्योंकि उत्तर भारत और दक्षण भारत में प्रजनंदर के आकड़ों पर जरा आप एक नजर डालिएगा सबसे पहले आंध प्रदेश और फिर तमलनाडू की बात करोगे आंध प्रदेश में जहां पर प्रजनंदर है 1.68 तमलनाडू में कितनी है यह 1.76 करनाटक में 1.67 तलंगाना में 1.75 और केरल में 1.79 अब आजाएए उत्तर भारत में उत्तर भारत के राज्यों का कुछ उधारण देखिए जैसे कि उत्तर प्रदेश में जो प्रजनंदर है वो है 2.35 राजस्थान में 2.01 बिहार में है 2.98 मध्य प्रदेश में 1.99 और हर्याना में 1.91 अब दक्षिड के राज्यों और उत्तर के राज्यों में प्रजनंदर का जो डिफ्रेंस है वो आपको साफ तोर पर रिफ्लेक्ट हो रहा है हाला कि स्टालिन ने संसद में सीटों की संख्या कम होने के बारे में विस्तार से कुछ नहीं कहा लेकिन उनका इशारा डी लिमिटेशन के बाद की जो इस्थितिया होंगी उस तरफ था और आंदर प्रदेश के सीम चंदरबाबू नाइडू ने भी लोगों से जादा बच्चे पैदा करने का आग्रह किया हाला कि उनका गोशित सरोकार ये था कि दक्षर के रज्यों में आबादी बूढ़ी हो रही है और कामकाजी युवाओं की संख्या कम हो रही है लेकिन कही न कहीं वो इस बाद से चंतित हैं कि अगर आबादी के आधार पर लोगसभा सीटो का परिसिमन हुआ तो दक्षर के रज्यों की रजनितिक हैसियत घट जाएगी अब इसके बाद ये बहुत बड़ा सवाल है कि लोकसभा सीटों के परिसिमन का आधार क्या होगा क्या सीधे तोर पर पॉपिलेशन के हिसाब से सीटों की संख्या में बढ़ोतरी कर दी जाएगी और अगर ऐसा हुआ तो उत्तरप्रदेश, बिहार, मध्यप्रदेश और राजस्थान साथी महराष्ट जैसी जहां पर बड़ी आबादी वाले राज्जे हैं उनको इसका फायदा हो जाएगा और जो दक्षन भारत के राज्जे हैं वो इस लिहास से अगर याधार रहता है तो ये घाटे में रहेंगे और तभी चंदरबाबू नाइडू और M.K. स्टालिन की चिंता समाजिक या फिर आर्थिक नहीं है बलकि राजनेतिक जादा दिखती है ये चिंता शेत्रिय वर्चस्व और फिर असमता की राजनीती में भी बदल सकती है और इससे एक बड़ा खत्रा पैदा हो सकता है इसलिए सरकार को परिसिमन के फॉर्मूले के बारे में तर्क संगत तरीके से विचार्थ करना होगा और उस पर सभी दलों और राज्यों की सहमती अनिवार रूप से लेनी ही होगी दरसल जो डी लिमिटेशन है वो हर जनगरना के बाद होता है और ये प्रक्रिया जनसंख्या के लेटिस टांकरों के मताबिक संसद और रज्य विधान समाओं के जो निर्वाचन शेत्र हैं उनकी संख्या को एडजस करती है ताकि ये सुनेशित किया जा सके कि कोई भी सांसद या फिर विधायक जिस जनसंख्या का रेप्रेजेंटेशन कर रहा है उसमें लोगों की संख्या लगभख समान नसर आए मतलब ये कि इसी प्रतिनिधित्व का बैलंस बनाए रखने के लिए ये मस्ट हो जाता है अब आजादी के बाद से मोटे तौर पर आबादी के आधार पर ही लोगसभा और विधानसभा सीटों की संख्या तै होती रही है और तभी उत्तर प्रदेश में 80 सीटे हैं तमलादू में 49 है लेकिन आजादी के बाद राज्यों ने जनसंख्या नियंतरण के उपायों को अलग-अलग तरीके से लागू किया जैसे कि मसलन दक्षन के राज्यों का जिक्र करते हैं वहाँ पर जनसंख्या बढ़ने की दर रिप्लेस्मेंट रेट से भी कम है रिप्लेस्मेंट रेट कितना है? 2.1 इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि अगर दो लोग मिलकर 2.1 बच्चे पैदा करते हैं तो जनसंख्या नहीं बढ़ेगी, वो स्थिर हो जाएगी अब दक्षर के राज्यों में जनसंख्या बढ़ने की दर 1.6% है जो कि रिप्लेस्मेंट रेट से काफी कम है अब उत्तर के राज्यों में, खासकर जैसे बिहार और उत्तर प्रदेश वहाँ पर व्रद्धीदर रिप्लेस्मेंट रेट से जादा है और एतिहासे क्रूप से ये स्थिती रही है और तभी दक्षर के राज्यों में आबादी नियंत्रित हुई और उत्तर भारत के राज्यों में ये बढ़ती चली गई हाला कि अब वहाँ पर भी रफ्तार धीमी हो रही है लेकिन उन राज्यों की जनसंख्या बहुत जादा है और अगर इसी आधार पर उनकी लोकसभा सीटे बढ़ती है तो उन राज्यों के साथ अन्याय होगा जिन्होंने अपने यहाँ पर आबादी के बढ़ने को रोका है उन्होंने अच्छा काम किया और इसके लिए उनको सजा नहीं दी जानी चाहिए अगर सरकार बहुती ट्रेडिशनल तरीके से आबादी को आधार बनाती है और on an average 20 लाग की अबादी पर एक सीट का फॉर्मूला तै होता है तो दक्षन के ज्यादतर राज्यों में सीटों में कोई बदलाब नहीं होगा जबकि उत्तर प्रदेश में सीटों की संख्या 80 से बढ़कर हो जाएगी 120 ब्यार में जहां पर अभी 40 लोकसभा सीटे हैं वो बढ़कर हो जाएगी 70 अब आप ज़रा सोचें कि इससे इन रज्यों की रजनेतिक हैसियत कितनी ज्यादा बढ़ जाएगी और अगर ऐसा होता है तो overall लोकसभा की सीटों में बड़ी बढ़ोतरी करनी होगी वैसे नए संसद भवन में इसकी तयारी पहले ही हो चुकी है क्योंकि नए संसद भवन में निचले सदन यानि की लोकसभा में 880 सांसदों के बैठने की विवस्था है और अगर संख्या इतनी नहीं भी बढ़ाएं तब भी 800 तक संख्या जा सकती है और इसी फॉर्मुले से यानि की आबादी के रेशो में अगर सीटों की संख्या बढ़ाने का फैसला लिया जाता है तो दक्षण के सभी राज्यों को मिलाकर करीब 20 सीट का फाइदा होगा लेकिन उत्तर और पश्यम भारत के राज्यों में 1500 से जादा सीटे बढ़ जाएंगी और यही है सिंपल फॉर्मुला जिसको लेकर दक्षण के दो राज्यों के मुख्यमंत्री ये कह रहे हैं कि जादा बच्चे पैदा कीजिए